आए तो तो kese hain aap? आज मम्मा chicken changezi बना रही है और मुझे बहुत टेस्टी भी लगता है। बाय।
Asslamualeikum everyone, welcome back to my channel Zufi's Cooking. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे और आप सबकी दुआओं के साथ मैं भी अच्छी ही हूँ। तो एक बार फिर हाजिर हूँ और आज आप सबके साथ लाई हूँ एक और नई रेसिपी। तो आज मैं आप सबके साथ share करूँगी chicken changezi की रेसिपी। थोड़ा सा टाइम टेकिंग रेसिपी है, मसाले थोड़े ज़्यादा डलते हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा रिच और यमी रेसिपी ये बनती है। आप भी अपने घर में ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक share कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं मेरे किचन में और देख लेते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी।
तो चलिए chicken changezi की रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें करना है चिकन को मैरिनेट। तो यहाँ पे मैंने लिया है साढ़े सात सौ ग्राम चिकन, जिसको अच्छे तरीके से धोकर एक बड़े बाउल में रख लिया है मैंने। अब सबसे पहले हम इसके अंदर डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। एक बड़ा चम्मच अदरक का पेस्ट और एक बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट मैंने ले लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, या अपने टेस्ट के मुताबिक आप इसमें नमक डाल दें। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से हमारे चिकन में बहुत अच्छा सा कलर आएगा। अब हमें डालनी है दो बड़े चम्मच भर के दही, और दही ऐसी होनी चाहिए जिसमें बिल्कुल भी पानी ना हो। तो दो चम्मच मैं इसमें दही डाल रही हूँ। अब सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से हाथ से चिकन में मिला लेंगे। आप चाहें तो चम्मच से मिला लीजिए, लेकिन ये जो मसाला जो मिलता है चिकन में हाथ से ही ज़्यादा अच्छे तरीके से मिलता है। चिकन को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद सभी चीज़ों से अब हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इस चिकन को पंद्रह से बीस मिनट के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं और अच्छी तरीके से चिकन मैरिनेट हो जाएगा। तो चलिए, जब तक हमारा चिकन मैरिनेशन होने के लिए रखा हुआ है, जब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो लो फ्लेम पर गैस ऑन करके एक बड़ी कढ़ाई ली है मैंने। अब इसके अंदर हमें डालना है एक चम्मच ऑयल, बहुत ज़रा सा ऑयल डालना है, ज़्यादा नहीं। ऑयल डालने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं दो बड़े साइज़ की प्याज, जिसको हमने रफली कट करके रखा हुआ है। प्याज के साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा कप काजू। अब हमें काजू और प्याज को अच्छे से सौते करना है, थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक, और गैस की फ्लेम को इस वक्त हम मीडियम कर देंगे।
अब हमें चलाते हुए प्याज और काजू को मीडियम आंच पर हल्का सा प्याज को भुजकने तक, यानी कि प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए, तब तक हमें इसे भूनना है। तो मीडियम आंच पर हमने चलाते हुए इसे दो से चार मिनट के लिए भुना और आप देख सकते हैं हमारे काजुओं पे हल्का ब्राउन ब्राउन कलर आना शुरू हो गया, हमारी प्याज भी हल्की सॉफ्ट हो गई है और कलर चेंज करने लगी है। अब हमें इसके अंदर डालने हैं तीन बड़े साइज़ के टमाटर। तो ये भी हमने ऐसे ही रफली मोटे मोटे कट करके रखे हैं और ये भी हम इसके अंदर डाल देंगे। अब हमें इन तीनों चीज़ों को दो मिनट के लिए और पकाना है जब तक कि टमाटर सॉफ्ट हो जाएं, और टमाटर तो जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, तो चलाते हुए एक से दो मिनट और पकाएंगे। तो यहाँ पे टमाटर डालने के बाद मसाले को पकते हुए एक से डेढ़ मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं, ये देखिए टमाटर जो है हमारे एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। बस इतना ही हमें इन तीनों चीज़ों को पकाना है। अब हम करेंगे गैस को बंद और इसको बाहर निकालेंगे तीनों चीज़ों को, काजू, प्याज और टमाटर को, और ठंडा होने के बाद हमें इसे मिक्सी में पेस्ट तैयार करना है। चिकन को मैरिनेट किए हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब सेम कढ़ाई को मैंने धोकर ले लिया है और मीडियम फ्लेम पर गैस ऑन कर लिया है। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और ये रहा हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन। अब तेल के अंदर हम चिकन को डाल देंगे। अब मीडियम फ्लेम पर हमें चिकन को 90% तक गलने तक पकाना है और जब तक पकाना है कि एकदम खुशक हो जाए, सारा मसाला जो भी इसका पानी, अभी पानी छूटेगा वो सब खुशक हो जाए और बीच-बीच में चलाते रहना है। तो चिकन को पकते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं और ये मैंने दूसरी तरफ से पलट दिया है और आप देख सकते हैं कि हमारी चिकन पे जो कोटिंग है, कोटिंग आनी शुरू हो गई है। तो जब तक ये आपके चिकन पे ऐसी कोटिंग आनी शुरू ना हो जाए तब तक के लिए आप चिकन को अच्छे से पकाएं। अभी हम इसे थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे जब तक ये देखो आपको नीचे मसाला दिख रहा है, ये पूरा मसाला बोटियों पे लिपटा लिपटा ना हो जाए तब तक के लिए, और चिकन भी तब तक अच्छे से गल जाएगा।
तो ये देखिए, चिकन हमारा अच्छे तरीके से पक गया है। इस पर आप देख सकते हैं कोटिंग चढ़ गई है। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और चिकन को एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे हल्के हाथ से। तो चिकन को हमने बाहर निकाल लिया है, बहुत अच्छे से हमारा चिकन पक गया है और कितनी अच्छी कोटिंग आई है। तो चलिए अब chicken changezi के मसाले को भून लेते हैं, इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो अब जो है हमने सेम कढ़ाई ले ली है और गैस की फ्लेम को हमने लो कर दिया था, अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। ये चिकन का ही बचा हुआ तेल है, इसी के अंदर हम लगभग दो से तीन बड़े चम्मच तेल और डालेंगे। और जैसे ही लगे कि तेल हल्का सा गर्म होना शुरू हो गया है, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट मिक्स करके हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से लहसुन अदरक को भून लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे इस टाइम। यहाँ पे हमारा लहसुन अदरक अच्छे से भुन गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे टमाटर, प्याज और काजू का पिसा हुआ मसाला। अब इस मसाले को, पिसे हुए मसाले को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। और अभी हमने इसके अंदर कोई भी एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाला है, तो आप देख सकते हैं तब भी हमारा कितना अच्छा कलर आया है। तो अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और अब हम इसके अंदर डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। सभी मसालों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। यहीं पर सभी सूखे मसाले को मिक्स करने के बाद इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा कप के करीब दूध और साथ ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जिस वक्त आप दूध डालें, मेक श्योर करें कि गैस की आंच बिल्कुल हल्की ही होनी चाहिए। और जब आप मसाले के साथ दूध को अच्छे से मिक्स कर लें, उसके बाद आप गैस को हल्का सा मीडियम करके फिर मसाले को अच्छे तरीके से हमें भूनना है। अब लो फ्लेम पर चम्मच को हटा देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ढककर हम इस मसाले को तब तक के लिए पकने देंगे जब तक मसाला और तेल अलग-अलग ना हो जाए।
तो हमारे मसाले को भुनते हुए लगभग 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और मैंने इसे बीच-बीच में चला दिया था दो तीन बार और आप देख सकते हैं इसका जो है तेल अलग होके ऊपर आ गया है, मसाला जो है अलग हो गया है। तो अब हम इसे एक बार ही चला लेंगे। ये देखिए तेल खूब अच्छी तरीके से अलग हो गया है। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे आधा कप फ्रेश क्रीम। साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कटी हुई अदरक और दो ग्रीन चिली जिसे मैंने बीच में से चीरा लगा लिया था। मिक्स करेंगे। क्रीम डालने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे चिकन, जिसको हमने पहले ही अच्छे से भून के रखा हुआ है और इसके साथ ये मसाला तेल सब कुछ इसमें डाल देंगे। और आपने नोटिस किया होगा कि मैंने सारे मसालों के साथ नमक नहीं डाला था, वो इसलिए नहीं डाला था क्योंकि हमने चिकन में काफ़ी सारा नमक डाला था। तो इस वक्त आप चिकन के साथ मिक्स कर लें मसाले को और फिर आपको जितना भी नमक की ज़रूरत लगे फिर नमक डालें। तो अब हम हल्के हाथ से चिकन को मिक्स करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी। तो साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक और अब अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। अब सभी चीज़ें डालने के बाद लास्ट में हम इसमें आधा नींबू निचोड़ेंगे, जो कि हमारे चिकन को देगा एक टैंगी फ्लेवर। और अब हमें इसे ढककर तब तक के लिए पकाना है जब तक कि जितना भी चिकन में कसर है थोड़ी बहुत वो पूरा अच्छे तरीके से गल जाए। मीडियम फ्लेम पर ढक देंगे और चिकन को गलने तक पकने देंगे। तो हमारे chicken changezi को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। हल्के से इसका ढक्कन उठाते हैं और देखते हैं इसका फाइनल लुक। तो ये देखिए हमारा chicken changezi बन के हो गया है तैयार। चलिए अब गैस को करते हैं बंद और इसे करते हैं सर्व। यहाँ पे ले ली हमने एक छोटी सी प्यारी सी कढ़ाई जिसमें हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए हमारी ज़बरदस्त Traditional chicken changezi की रेसिपी बनके तैयार है। आप भी इसे बिल्कुल इसी तरीके से बना के ट्राई करें। रुमाली रोटी, तंदूरी रोटी या नान के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी बनती है। तो ये थी हमारी chicken changezi की रेसिपी। होप करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो थम्स अप ज़रूर दें और अच्छे अच्छे कमेंट इस वीडियो में छोड़ें जो कि मैं आपको अगली वीडियो में मेंशन करूँगी। और ये रहे पिछली वीडियो के टॉप फाइव कमेंट।
अगर आप भी चाहते हैं कि आपके कमेंट्स हमारी अगली वीडियो में मेंशन हो तो आप भी इस वीडियो पर अच्छे अच्छे कमेंट्स कर सकते हैं। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिएगा, मेरा इंस्टाग्राम नेम है zufiscooking। और फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं उम्मीद करती हूँ कि इस रेसिपी के बाद आप इस रेसिपी को इतना लाइक और शेयर करेंगे कि मेरा चैनल एक लाख क्रॉस कर जाएगा, क्योंकि मेरे चैनल पर एक लाख होने वाले हैं। मैं चाहती हूँ आप लोग सपोर्ट करें, अपने इस वीडियो को बहुत सारा प्यार दें, लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ करें। Bye bye.
Music keeps me on and on. You got the feeling.